गांधी परिवार की चौथी पीढ़ी के सदस्य राहुल गांधी वर्तमान में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उपाध्यक्ष, नेशनल यूथ यूनियन और राष्ट्रीय युवा कांग्रेस के चेयरपर्सन भी हैं। वे कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। वर्तमान में उनकी माता सोनिया गांधी पार्टी की अध्यक्ष हैं। वे केरल के वायनाड से संसद सदस्य भी हैं। पिता स्वर्गीय राजीव गांधी के नक्शे कदम पर चलते हुए उन्होंने कांग्रेस पार्टी की बागडोर अब तक की सबसे कम आयु के अध्यक्ष के तौर पर संभाली थी। उन्होंने अपनी दादी स्वर्गीय इंदिरा गांधी और पिता स्वर्गीय राजीव गांधी की देश सेवा के साये में राजनीति को नज़दीक से जाना और समझा है। उनकी स्कूली शिक्षा के दौरान ही स्वर्गीय इंदिरा गांधी की हत्या हो गई थी, जिसकी वजह से उन्होंने बाकी शिक्षा घर पर ही रहकर पूरी की। उन्होंने कॉलेज की पढ़ाई दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज और हावर्ड यूनिवर्सिटी से पूरी की। इसके बाद उनके पिता राजीव गांधी की हत्या के बाद पुनः सुरक्षा की दृष्टि से राहुल गांधी ने फ्लोरिडा कॉलेज में पढ़ाई की। उनकी सुरक्षा इतनी कड़ी थी कि सुरक्षा एजेंसी और कॉलेज के अधिकारी इनकी असली पहचान जानते थे। राहुल गांधी की दादी के पिता स्वर्गीय पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के प्रथम प्रधानमंत्री बने। उनके बाद उनकी दादी स्वर्गीय इंदिरा गांधी और पिता स्वर्गीय राजीव गांधी देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं। साल 2004 में अमेठी से पहला चुनाव लड़े और सांसद बने। इसके बाद से वे लगातार सांसद बनते रहे। इसके बाद राहुल गांधी ने अपनी मां और कांग्रेस की अध्यक्ष सोनिया गांधी के साथ विभिन्न सरकारी कार्यक्रम और पार्टी की बैठकों में भाग लेना शुरू किया। 2006 में होने वाले चुनाव में उन्होंने अपनी बहन के साथ मिलकर पार्टी के लिए चुनाव प्रचार किया और नतीजे में केंद्र में कांग्रेस और गठबंधन सत्ता में आई। इसके बाद लगातार 10 वर्षों तक इस गठबंधन सरकार ने देश का जिम्मा संभाला, लेकिन उनकी माता के नक्शे कदम पर चलते हुए सरकार में किसी भी तरह का पद लेने से इनकार कर दिया। उनकी मां सोनिया गांधी ने भी प्रधानमंत्री का पद ठुकरा दिया था। वे किसानों के लिए समर्पित युवा नेता हैं। 2012 में उत्तर प्रदेश में उन्होंने किसान के लिए काफ़ी संघर्ष किया। इस दौरान इस दौरान जिला प्रशासन ने उन्हें अपनी गिरफ्त में ले लिया था। वे किसानों के हितैषी और छत्तीसगढ़ में इन्हीं के प्रयास से राज्य सरकार आज किसानों को उनके मेहनत का उचित दर दे रही है। इसकी घोषणा उन्होंने स्वयं छत्तीसगढ़ में की थी।
आज उनका वादा प्रदेश सरकार ने पूरा किया है। किसानों के लिए वे हमेशा हमदर्द बने रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वे अपनी सरकार की आलोचना नहीं करते। उन्होंने मनमोहन सरकार की भी आलोचना की थी। वे समय समय पर पार्टी को सही दिशा में ले जाने के लिए तत्पर रहते हैं। उनका मानना है कि पार्टी के हर कार्यकर्ता का सम्मान होना चाहिए, क्योंकि उनकी वजह से ही पार्टी अपने मुकाम तक पहुंचती है। चर्चा उनके कुंवारे रहने की भी होती रहती है, लेकिन उन्होंने अब तक शादी के बारे में अपनी राय जाहिर नहीं की है। ऐसा लगता है जैसे उन्होंने देश की सेवा को चुन लिया और देश के गरीब, किसानों और पिछड़ों के लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे। Bureau report, DNX TV, Raipur.